हेलो फ्रेंड्स, आप सुन रहे हैं आपके अपने मित्र।
मैं Vanshika Chauhan
और मैं Punya Gangwal.
We are students of
Allegiance Academy Kukshi from fourth standard.
आप सबका स्वागत है आपके पसंदीदा प्रोग्राम Allegiance FM में। आज मैं और पुण्या चर्चा करेंगे उस महत्वपूर्ण व्यक्ति पर जिसका हमारे जीवन में बहुत महत्व होता है। पुण्या, क्या तुम बता सकती हो वह कौन है?
हाँ वंशिका, मैं बता सकती हूँ, वो है हमारे पिता।
पुण्या, तुम सही कह रही हो। आज मैंने पिता के बारे में कुछ कहने की कोशिश की है। यूँ तो पिता के बारे में कहना इतना आसान नहीं होता है, फिर भी मैंने पिता के बारे में कुछ बताने की कोशिश की है। पुण्या, आज मैं तुमको पिता के महत्व के बारे में एक कविता के द्वारा बताऊंगी। कभी अभिमान तो कभी स्वाभिमान है पिता, कभी धरती तो कभी आसमान है पिता, कभी धरती तो कभी आसमान है पिता। अगर जन्म दिया है माँ ने, जानेगा जिससे जग वो पहचान है पिता, जानेगा जिससे जग वो पहचान है पिता। कभी कंधे पे बिठाकर मेला दिखाते हैं पिता, कभी बन के घोड़ा घुमाते हैं पिता, कभी बन के घोड़ा घुमाते हैं पिता। माँ अगर पैरों से चलना सिखाती है तो पैरों पे खड़ा होना सिखाते हैं पिता, तो पैरों पे खड़ा होना सिखाते हैं पिता। कभी रोटी तो कभी पानी है पिता, कभी बुढ़ापा तो कभी जवानी है पिता, कभी बुढ़ापा तो कभी जवानी है पिता। माँ अगर है मासूम सी लोरी तो कभी ना भूल पाऊंगी वो कहानी है पिता, तो कभी ना भूल पाऊंगी वो कहानी है पिता। कभी हंसी तो कभी अनुशासन है पिता, कभी मौन तो कभी भाषण है पिता, कभी मौन तो कभी भाषण है पिता। माँ अगर घर में रसोई है तो चलता है जिससे घर वो राशन है पिता, तो चलता है जिससे घर वो राशन है पिता। कभी हंसी और खुशी का मेला है पिता, कभी कितना तन्हा और अकेला है पिता, कभी कितना तन्हा और अकेला है पिता। माँ तो कह देती है अपने दिल की बात, माँ तो कह देती है अपने दिल की बात। सब कुछ समेट के आसमान सा फैला है पिता, सब कुछ समेट के आसमान सा फैला है पिता।
वंशिका, तुमने पिता के बारे में बहुत अच्छा कहा है। अब मैं तुम्हें अपने पिता के बारे में कुछ बताना चाहती हूँ। मेरे पिता मेरे लिए आदर्श है क्योंकि वे एक आदर्श पिता हैं। उनमें वे सारी योग्यता मौजूद है जो एक श्रेष्ठ पिता में होती है। वे मेरे लिए केवल एक पिता ही नहीं, बल्कि मेरे सबसे अच्छे दोस्त भी हैं, जो समय समय पर मुझे अच्छी और बुरी बातों का आभास कराकर आगाह करते हैं। मेरे पापा मुझे हार न मानने और हमेशा आगे बढ़ने की सीख देते हुए मेरा हौसला बढ़ाते हैं। वंशिका, तुम्हें पता है, पिता से अच्छा कोई मार्गदर्शक हो ही नहीं सकता। हर बच्चा अपने पिता से ही सारे गुण सीखता है, जो उसे जीवन भर परिस्थितियों के अनुसार ढलने के काम आते हैं। आ उसके उनके पास सदैव हमें देने के लिए ज्ञान का अमूल्य भंडार होता है। वंशिका, अंत में मैं इतना कहना चाहती हूँ कि माँ तो अपने बच्चे को नौ महीने तक पेट में रखती है, लेकिन पिता भी नौ महीने तक अपने दिमाग में बच्चे को रखता है। दुनिया की भीड़ में सबसे करीब जो है मेरे पापा, मेरे भगवान, मेरी तकदीर वो है।
हाँ पुण्या, हम क्या कहें उस पिता के बारे में जिसने सोचा नहीं कभी खुद के बारे में। आमतौर पर एक बच्चे का लगाव सबसे अधिक उसके माता पिता से होता है, क्योंकि उन्हीं को वो सबसे पहले देखता और जानता है। माता पिता को पहला स्कूल भी कहा जाता है। सामान्यतः बच्चा अपने पिता को सच्चा हीरो और अपने जीवन का एक सबसे अच्छा दोस्त समझता है। दो शब्द से मिला पापा का नाम। पापा है जग के आँख के तारे। कहाँ से लाऊं पापा जैसा धैर्य। मेरे पापा दुनिया के बेस्ट पापा हैं। सुख में तो सब साथ देते हैं, पर मेरे पापा दुख में मेरा हौसला बढ़ाते हैं।
इसलिए सभी अपने माता पिता का सम्मान करें और उनका कहना माने। तो फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ आपके पसंदीदा प्रोग्राम Allegiance FM 94.8 के साथ। धन्यवाद।